सन फ्लेम गैस वर स्पाइप को कैसे अनफिक्स और फिक्स कीजिएगा एकदम इजिली ओही आज मैं इस वीडियो में देखांगा क्योंकि यह बहुत ही टफ और सेफ्टी वाला काम है विडियो वीडियो अनफिक्स प्रिक्श वीडियो बनाए था प्राइप कीजिए विडियो बनाए था तक अब वह नहीं देखे हूंगा ता आए बदान में लिंक का रहोगा आप जाकर चेक आओट कर सेखते है ये वीडिव्यो नियुत को जोड़ होता है जो मैं असे हुस करता है तो पुराना पाइप तॉसा विच करते है तो दौनकर ऊज़र में बेचाँ जाता है राव ने ज़ुका अगा खाल में जबेंगा और अगर आप आरे स काटे लिए अगर जुड़ा अगर आप चुरी चप कुछ भी यूज़ किजा आपका सर्फिन होगा ने अगर आप काट दीजिए गार ऑ गरम पनी के अगर ऑफ इस्तिमाल करेंगे तिदर अगर जाएगर और रेगुरेटर में गुस जाएगा तक सेप्टी मेटर रहता है तो इसका इभी ट्रेक मैं दिखाऊंगा कि कैसे आए आप इसको खोल सकते है और इसके बाद दूसरा चीज की निया पाइप को कैसे लगायेंगे कि यह जो पाइब होता है बहुत हाड होता है और इसमें कोई लुब्रिक आप यूज़ नहीं कर सकेंगे मादब कि कोई ओयली चीज मादब कि सरशोत तेल नारीयल तेल पेट्रोलियम, जेली, मोबील, कोई भी ओयर यूज नहीं कर सकते हैं कि अंदर का रबर को खराब कर देता है, यह भी सेप्टी मेटा रहता है, तो इसको ऐसे घुसाना होता है, घुसाने के बाद कोई क्लेम भी यूज नहीं करेंगा, ऐसे ही वह बैट कराना चाहिए, तो यह कि जो होता है, एक ट्रिकी काम होता है, यही मैच इस वीडियो में दिखांगा कि आप कैसे असानी से इसको कर सकेंगे, और अगर आप गैस पाइप के बारे में वीडियो देख में चाहते है, आनपैकिंग और रिव्यू, तो आई बाटन में लिंक आ रहा होगा, आप जाकर चेक आउट कर सकते हैं, तो चले ही दोस्तों निए जलता है, आपको दिखाता है ट्रिक, सबसे पहले केंडल और मैच बोक्स लीजिए, और केंडल को जला लीजिए, और अपना पुराना गैस टूप और रेगुलेटर पाइप को कीचेन और गैसलिनर से दूर कोई दूसरा रूम पर आके कीजिए, सेप्टी के लिए, बाहर आप करने ही पाएंगे क्योंकि आग बूच जाएगा मुंबत्ती और माच इसका, आप अपना रेगुलेटर और पाइप को ठीक से पकड़िए और पाइप के ओपर हीट कीजिए, देखिए इस पाइप को हम लोग काटने क कोशिस के तो छूरी चाकू आरी से, लेकिन ही काटाने उसका दाग है, और खीचने से भी यह नहीं निकलता, तो इसको चारो और से आप पाइप को हीट कीजिए, हीट करने से क्या होगा, जो पाइप हो एक्सपेंड हो जाएगा, मतलब इसका अंदर जो रबबर और स्टील सैंट करने से वह बढ़ जाएगा यह लूस हो जाएगा और इसको चारो और से हीट कीजिए और साफ्दने से कीजिए, तक रेग्रोटर में आग ना लग जाए, रेग्रोटर बरबाद हो जाएगा, तो रेग्तम साफध hy buradan से कीजिए, क्यूंक हूं को आग को यूज़ करें तो हमें सा साबधाने बरस के दिरे-दिरे कीजिएगा अब निव संफ्लेम गैस होस पाइप को निव सूरिया फ्लेम गैस टोप में फिक्स करेंगे तो देखिए ये जो एलपी जी रबर होस पाइप है इसको घुसाने की कोशुस करें नॉजल में तो यह घुश नहीं रहा है इतना टाइट है तो थोड़ा साबून या फिर हैंडवास पतला करके पानी लीजिए और इसका जो नॉजल इसको पर बुला दीजिए अब इस रबर पाइप को धीरे धीरे पूस कीजिए तो यह घुश जाएगा देखे थोड़ा घुमा घुमा क पूस कीजिए तो यह घुश जाएगा तो यह जो पानी है अंदर से सूख जाता है रबर को भी खराब नहीं करेगा तो यह काम करें रूब्रिक जैसे लेकिन लूब्रिकेंट है नहीं तो ऐले चीज़ यूश करने से क्या था रबर खराब हो जाता है और उस सूख तर नही यह पानी सूख जाएगा और यह आराम से बैट जाएगा तो सेम आपको करना है रेगुलेटर में भी रेगुलेटर के अभी जो नौजल है उसमें भी थोड़ा सा पतला करके साबून या पिर हैंडवास पानी दे दीजिए और इस पाइप को धीरे घुमा घुमा करिए तो बरसिएगा तो चलिए आप जला कर देख लेते कि फ्लेम कैसा रहा है तो देखिए जलाने का बाद बहुत ही अच्छा प्लू फ्लेम आ रहा है और बहुत ही बढ़िया हो गया तो दोस्तों आस्ता करते हैं आपको यह ट्रीक और टेक्निक पसंद आया होगा तो गैस टेक्निकेल अन्बोक्सिंग और रिव्यू और देखना है और अगर आप चैनल में नया है तो प्लीज उस सब्सक्राइब बटन दबाते जिए और वो अल बना रोटेक्शन बेल को प्रेस करते जिए तकि आपको नेक्स्ट नोटिक्शन में जा आसा में वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्रिस लाइक में कीजिए और अपना सरक्ल में तो शेयर पिकीजिए तो फिर फोटना सपोर्ट वेजिए और फ्रेंज अवर तो टोड़े बाबाए टेक्स वीडियो नेक्स बीटर वीडियो सून तिल देन बीएपी बाबाए